ये कहानी कोरिया की जब की है जब इसे जोजन डाइनिस्टी कहा जाता था और किंग्डम की हालत बिलकुल भी ठीक नहीं है बारिश नहीं हो रही है आपर चारो तरफ सूखा पड़ गया है राजा टोना टोट का सब करवा चुके हैं पर कोई फायदा नहीं हो रहा है अब रा बाबा को देखते हैं इसका नाम ली होता है जो की जूटी बविश्यवारी दिखा कर लोगों को उनसे पैसे ठगनी का काम करता है पर आज रोयल इंस्पेक्टर डू ने इसको पकड़ लिया होता है और राज महल में लेकर आ रहा होता है इस धोंगी बाबा पर बहुत सारे केस है, कि यह लोगों को घूस खोरी करता है बेखू कूप बनाता है उनसे पैसे लेता है बगार अगरब बहुत सारे जाते हुए राषटे में सारे कम आज लोगों को राजकुमारी के शादी के नोटिस को पढ़ते हुए देखता है लोग यहां पर कुछ बाते भी अनि हम कितनी मनहुश है हमारी राज कुमारी इतने में ये ड्होंगी बाबा ली कहता है जिसा कई तूम ने कहा कि तुमें एक ऐसे इनसान को राजा के करीम लाना पड़ेगा जिसका होरसकोप की पावर बहुत देच हो तो उसी टइज़ा राज कुमारी को राज महल में वापस लाया गया था उस टाइम उनकी उमर खाली 6 साल थी उनके फेस पर इलर्जी हो गई थी तो हमेशा मास्क पहन का रहा करती थी चुपाने के लिए पर इलाज करवाने के बाद थीक हो गई और उसी दिन से वो महल में रहने लग गई राजा के आस पर घू जाने अब राज कुमारी से साधी करने दूर दूर के राज्य से लोग आये होते हैं इनमें 12 लोगों को सेलेक्ट किया जाता है जो कि दिखने में ठीक होते हैं वहीं राज मैल में हम राज कुमारी को देखते हैं इनकी बहन के साथ इनकी बहन की शादी हो गई है जो कि उसी जिनकी रोना पड़े इस रोयल बाबा के चक्कर में मैं कहां बढ़ रही हूं इसलिए मैं अपने होने वाले पार्टनर पती की डीटेल्स खुद जाकर निकालूंगी और देखूंगी कि हो कैसा है और यहां पर ढोंगी बाबा की धुलाई वरी होती अच्छे तरीके से पर पती जुष इस सबूए को देख त्जी इस अपने चोटे भाई को दवाई लगा रहे है इनका बाई देख नहीं सकता है डू बहुत दूर दूर से डॉक्टरों को लाते हैं इलाज करवाते हैं और कुछ नहीं हो रहा इनके भाई का इनका भाई कहता है कि कोई बात नहीं तुम अपने पैसे वेश्ट मत करो मुझे छोड़ दो और उसी दोरान महल में राजा ने भी एक न्यू जोतिशी पंडित को खोजने की शुरू कर दिये बातचीत क्योंकि वो चाहते हैं कि जो यह 12 लड़के की लिस्ट निकल के आई हैं इन में से एक लड़का जो सबसे परफेक्ट होना वो मेरी राजकुमारी के लिए चुना जाए अगले दिन डू आता है कोट में क्योंकि इंस्पेक्टर तो है पर साथ में इसको थोड़ी जोतिसी विद्या का भी ज्यान होता है तो अब से यहीं यहां का बाबा भी होता है राजमहल का और फिर उन 12 लड़कों में से 4 लड़कों को सेलेक्ट किया जाता है राजकुमारी का पती बनने के लिए और फेस्टिवल में उनके नाम रिवील क किये जाएंगे और फेस्टिवल जब साम को सुरू होता है तो राजकुमारी भी यहां पर आई होती है नाम देखने के लिए ताकि डीटिल्स निकाल सके उनके यहां राजकुमारी को वैसे कोई पहचानता नहीं है क्योंकि आज से पहले राजकुमारी को किसी ने देखा ही रिस्ता तोड़ दिया था और यहीं से डू जा रहा होता है राजकुमारी इसको देखती है तो इसको लगता है कि यहीं यूंसिक है और इसका पीछा करने लग जाती है आगे जाका डू यूंसिक से मिलता है अब राजकुमारी को इन में से डू को यूंसिक समझ रही होती है यूंसिक तो सामने खड़ा होता है और इनकी बाते सुनती है यहाँ पर हमें पहला नाम पता चलता है जो कि उन चारों में से एक का होता है एक्शल में यूंसिक भी उसी में सोट लिष्ट हूँ है मतलब राज कुमारी से शादी करने के लिए अब डू पूसता है कि भाई ऐस और अब मैं शादी क्यों कर रहा हूँ यह रीजन बता है इससे पहले को इसको बुला ले तवर इस चला जाता है राज कुमारी ने सब सुन लिया है पर देखा नहीं कि इसने बोला है तो यह तूट पड़ती हो जाती है और डू को किस करने लगती है और यह उसको बताना च राज कुमारी अपने खास आदमी से चारो लड़कों के डीटेल्स न चोरी करवा लेती है जो कि आक्चल में डू के पास रखे थे क्योंकि वहीं यहां का बाबा है और अगले दीन राज कुमारी महल से भाग जाती है महल से भाग कर बाहर आती है तो उनको गरीबी भुकु मेश्वर्स फैला होता है ऐसे कुछ और यहां से फिर जाती है एक लड़की के पास यह बारे में बताओ तो यह पहले राज महल में दासी का काम किया करती थी बाड़ अब वहां से भिमारी का बहाना बना कर भाग गई और यहां पर परफ्यूम और फूल बेचने का काम करती और इसकी बहन अभी महल में ही काम करती है और यह कहती है कि देखो उन चारों में तो जो एक लड़का है न वो मेरी दुकान पर हमेशा आता जाता रहेता है उसका नम कांग है और दूसरी लड़का वो तो आपको पता ही है युनसिक है वहाए इंस्पेक्टर बागी दो लाज में यह आगे बढ़ जाती है इसका पीछा कर रहा होता है इंस्पेक्टर डू क्योंकि इसको लगता है कि लड़की चोर है इसी ने मेरी कुंडली चुराई और भागिये लेकर इसको पकड़ लेता है घर के सामने कहता है कि तुम राजकुमारी की दासी हो मैं तुम जान कि साधी राजकुमारी से फिक्स हुई है तो लाश्ट बार उससे मिलने आई हूँ अपने दिल की बात कहने आई हूँ दू का दिल पिखल जाता है कि ताहा का सच्चा प्यार है और फिर इसको अंदर लेका जाता है और यहाँ आपर हम देखते हैं ठर्ड लड़का होता है राजकुमारी का पती बनने वाला है जो यह उसांग है जो कि अभी 13 साल का होता है खाली जिसको और चाहिए और डू राजकुमारी को घूरता है और कहता है तुम्हें ऐसा नहीं लगता है कि तुमने अपने से काफी छोटे लड़के से प्यार किया है और डू बाई यहाँ बैठा होता जोतिशी है तो इन दोनों की जर्मतीति पूछ करना कुंडली उंडली मिनाले लग जाता है तो इनके नों भाई 36 का 36 गुण मैच कर रहे होते हैं यहां महल में राजकुमारी का रूम में हम दासी को देखते हैं जो कि राजकुमारी बनके छुपी हुई एक्ट साथी राजकुमारी से होने वाली है पर मुझे मर्द बनना है पर हां मैं कितना भी खालू मेरी हाइट नहीं बढ़ती और मैं बढ़ा भी नहीं होता है राजकुमारी कहती है कि बड़े ऐसे नहीं होते हैं तुम टाइम के साथ साथ बड़े हो जाओगे यहां पर फिर हम र और चाहती है कि जब यूंसिक की शादी होगी ना इससे जो अभी राजकुमारी है तो यूंसिक को अपने नीचे दबा कर रखेंगी और अपने बेटे को राजकुमार बनाएंगी यूंसिक भी हमारे कम नहीं है अपना ही अलग प्लान चला रहा होता है यहां पर उसका क्या हैंसम हंक निकलता लड़कियों पागल है इसके बीचे और राजकुमारी बाइस को देखते ही पिखल जाती है एकदम से कितना हैंसम है वाँ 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 और वहीं पर एक घंटा साथ में बिताने के बाद अवकात पता चलती है कांग एक नमबर का प्लेबोई होता है किसी लड़की को मुझ लगा लेता है और लड़कियां छेड़ता है बत्तमीज होता है मतलब कूल मिला जुला के गिरा हुआ इंसान एक नमबर का और यहां पर यूंसिक डू से बोल रहा होता है कि तुम कुछ भी करके राजकुमारी से मेरी कुंडली मिलवा दो अब दू मना कर होते हैं पर मैं बता दू यूंसिक डू यही पर राजकुमारी सोंग आ रही होते है चिला चिला कर डू भी यहां पर आया हुआ है राजकुमारी के होने वाले पती कांग को देखने के लिए और कांग राजकुमारी को गलत तरीक से टच करने लग जाता है उसको नहीं पता यह राजकुमारी है, इसको दास ही समझ रहे होते हैं यह लोग, और कहता है कि अगर तुमने इस लड़की से शादी की तो तुम दो साल में मर जाओगे, और जब तक साथ रहोगे तब तक उमारी खूब लड़ाई होगी, और भाई लड़ाई कि इसको ही पसंद होती है, यहा हम डू के घर में वहीं ढोंगी बाबा को देखते हैं, वहीं ली जोसा जिसको में सुरू में देखा था, वो यहीं पर रहने लग गया है कि रोयल बाबा ने बोला है, और यहां पर यह इसके भाई की सेवा करेगा, और डू का स्टूटेंट बनना चाता है, कुछ मतलब जो राजकुमारी से कुंडली मिलाई चाहेगी चारो लड़कों की, जो मैच हो इसकी साधी पकी, दू राजकुमारी की कुंडली देखके चोक जाता है, क्योंकि सेम कुंडली उस दासी की भी थी उस दिन, अब यह सोचने लगा है, क्योंकि इसने एक बार जब वो छोटे वाल राजकुमारी ती, और यहां पर हेड़ डासी को भी पता चल जाता है, इसी बीच की राजकुमारी महल में नहीं है, वो शोर शराबा तो नहीं करती है, ढूंडने के लिए चुपके से भेज देती हैं यहां राजकुमारी अब फूर्थ वाले लड़के, जिसका नाम अच्छा होता है, गरीबों की हेल्प करता है, उनको खाना खिलाता है, बाद सेवा पानी में लगा रहेता है पूरे दिन, यह सब देख के राजकुमारी बहुत खुश होते हैं कि कितना अच्छा है यह लड़का, और जब खुद सर्वेंट वाले एरिया में जाती है, तो महां पर जितने भी घर के नोकर होते हैं, और सारे भूग के मारे तड़ा पर होते हैं, अब यहां पर यह कहती है कि इनको खाने क्योंने दिया जा रहा है, तो एक दासी बताती है कि हम इनको खाना नहीं दे सकते हैं, क्योंकि जब तक हम इनको खाना नहीं देते हैं, तब त चलमें राजकुमारी गई हुए है अब यहां पर हम यह पता चलता है कि वो लड़का पर दिखने दिखने में अच्छा है दयालू उपर सो पर अंदर सो बहुत खतरनाक आदमी है वो यहां पर इसको पता चल गया होता है देख लेता सर्वेंट को चावल खाते हुए कहता मैं हमें दिया नहीं किस ने दिया कि वहुत मारता सर्वेंट कहों एक दस्ए बता देती है कि जो नइए लड़कीा यह परेंसे उसने जिंदा जमीन में दफना दिया तहा और वह उसी कारण से मर गई थी और्ये सारा काम इस लड़के की मा ने कि देख लिया ता उस रिए वो ल बखती है भाई होते हैं więc को पकड़ लेता है वो इसको पर दू भी जल्दी आ Bright color को पहाड से नीचे दख सकती देता है दू भी उसको भचाने के विछ द्यूस हाघ दा के लिए राजकुमारी सब बताती है कि मैं अच्छे लड़के की तलाश में आई थी है पर मैं देखना चाहती थी कि जिससे मेरी शादी होने वाली वह लड़का अखिर में है कैसा मैं किसी के साथ भी तो नहीं रह सकती हूं और सुबह यूंसिक के आदमी राजकुमारी को उठा ले ज अपर ख्याल लगों जूटा गई गहा डू के घर पे इसके भाई को यूंसिक के लोग मार पीट रहे होते हैं और डू से कुंडली बनवाते हैं यूंसिक की जो राजकुमारी से मैस हुझा है जो कि बिल्कुल फेक होती है और इसके भाई को कुए में गिरा कर यहां से चले दोनों नो एक दूसरे बनाने के पीछे पड़े होते हैं पर यह राज को मेरी चिपके से सुन लेती और यूंसी की इरादे समझ गई है पर रात को यूंसिक इनने ड्रक्स दे कर इनके साथ गलत-गलत करने लग जाता है पर बाहर से डू भी आ गया होता है जो बहुत गुस्सा है अंदर करना जारा देखकर इसके होश उड़ जाते हैं और यहां पर इतने मेही महल के गार्ड आ जाते हैं अब इतना कुछ हो गया है तो राजा को अब यूसिक की शादी राज कुमारी करनी ही पड़ेगी किसी भी कीमत पर और यूसिक चाहता भी यही था पर राजा यूंसी को मौत की सजा तो सुना देते हैं पर मंत्रिया कर कहते हैं कि नहीं नहीं सजा वजा मद्दो शादी करवादो वह शादी करना चाहता है आपकी बेटी से बाहर लोग बाहर इसका भी तो इंतिजार कर रहे हैं पर दू यह नहीं होने देगा यह उस दिन धूंगी बाबा से सबूत मागने चला जाता है और पुरानी किताब लाके देता है इसको लीवइंड होंगी बाबा और इसमें रानी रोल्ग यूंसी के सारे क्रमकांड होते है सब लिखे हुए होते हैं फिर यूंसिक के घर में कुंडली चुराने जाता हूं फेक वाली जो इसने बनाई थी पर बेचारा इरेश्ट हो जाता है और अगले दिन सभा में यूंसिक को सेलेक्ट किया जाता है साधी के लिए राज कुमारी के साथ जैसा वो चाहता था और इन दोनों की जोड़ी एक दम ही बेकार है और डू के साथ साथ यूंसिक को भी आरेश्ट कर लिया जाता है डू को इसलिए किया गया कि कि उसने कुड़िली बनाई और तो आप देखते है रहे हो अभी उन्सी को बहुत मारा पेटा जाता है और डू को देश से बाहर निकाल दिया जाता है उसके पदवद को चीन लिया जाता है राज कुमारी राजा से कहते है कि दू को माफ करो मेरी गलती है महीं बाहर गई थी ये सब को पता ही है और एक लेटर भी लिख रीराणी को दो उन्होंने अपने चोटे से कमजूर बच्चे के लिए सब किया था पर राजा उठते हैं राणी के पास जाते हैं सजा देने के लिए पर अपने बेटे को देख करना राणी को माफ कर देते हैं और कई साल बाद आज फाइनली किंग्डम में बारिश होती है बिना साधी किया ही और यह सब देखकर राजा राज कुमारी से कहते हैं कि तुम चली जाव डू के पास कोई बात नहीं एंड में दिखाए जाते कि राजकुमारे से कहती कि तुमने मुझसे अभी प्यार किया है ये कहता है कि जबसे तुम है देखा है ना उसी time से तुमसे प्यार करतो हूँ खोए को सब्सक्राइब कर दो कर दो सब्सक्राइब कर देना मिलता अगली वीडियोसाइब दिने जाए